उत्रपदेश के हरिते शेत्र में बढ़ोतरी के लिए व्रक्षा रोपन अभ्यान चलाया जा रहा है वहीं जन आंदूलन में जन जनपद वासियों ने इसमें बढ़ चड़कर हिस्सा लिया और बड़ी संख्या में व्रक्षा रोपन किया वहीं अभ्यान के तहट निर्धारित लक्षे 23 लाग से भी जादा पौधों का रोपन हुआ साथी जिलाधीकारी जिटेनर प्रताप सिंग ने पैकॉली महराजा मंदिर में हरी शंक्री का पौधा लगाया जुलाई के इस अवसर पर जो दन्पत देवरिया में ब्रक्षा रूपन का जो महाव यहां है उसकी शुरुवाद मैंने यहां पैकॉली महराज का जो आश्रम है देवरिया के दिविस्थान है और सजियों कुरान है यहां पर मैंने मंदिर परिसर में पीड़ लगातर पार प्रदेश के गाओं में सुद्वाइवर है और उस देश देश को लेकर की पूरे प्रदेश में आज यह का भ्यान इसका लिया गया है